डेढ़ परसेंट नीचे और tata motors में भी हमने देखा आ, थोड़ी सी कमजोरी इस घंटे आने लगी है, वरना ये स्टॉक ओवरऑल एक परसेंट ऊपर है। अब हुआ क्या है, मारुति की ओर से दरअसल एक अपडेट आया। मारुति ने कल बाजार बंद होने के बाद कहा कि सेमीकंडक्टर की क्राइसिस है और आगे जारी रहेगी। अब इस क्राइसिस का इंपैक्ट इनके प्रोडक्शन पर आ रहा है। सेमीकंडक्टर की किल्लत के मद्देनजर कंपनी ने सितंबर के लिए अपने औसतन प्रोडक्शन के सिर्फ 40% ही प्रोडक्शन करने का प्लान बनाया है। गुजरात और हरियाणा के प्लांट में सबसे ज्यादा असर देखने को मिलेगा। तो आप ये समझिए कि 60% प्रोडक्शन कट दरअसल मारुति सितंबर के महीने में ले रहा है। इंप्लीकेशंस क्या होते हैं, 10,000 गाड़ियां अगर मारुति कम बनाती हैं तो इसका रिपल इफेक्ट 500 करोड़ तक का रेवेन्यू में आता हुआ दिखाई देता है या फिर ओवरऑल बिजनेस में देखने को मिलता है। तो प्रेशर उस लिहाज से आएगा स्टॉक पर। आज डेढ़ परसेंट तक की गिरावट देखने को मिली है। दूसरी तरफ ये ऑटो इंडस्ट्री की बड़ी क्राइसिस है, ये आसानी से जाने वाली नहीं है क्योंकि ताइवान में।